कarı हलो इव्रिवन वेल्कम टो यूट्यूब हीचैनल ऍपड इंग नेयर्स तो आजних यूड़ों भीटेश करेंगे किस तरह से हम मीटर को संटीमीटर में कर सकते हैं यह स्टीमीटर को मीटर में कैसे कनपकर नाउन कब्सक्राइब सब्सक्राइब बस वीडियो को आपको एंड तक देखना हो अब वीडियो अच्छी लेकर तो शेट जरूर करना अब स्टार्ट करते हैं देखो कोई भी चीज है ना आप किसी भी तरग करना चाहते हो आपको एक यूनिट का पता होना चाहिए हम यहां पर जासे डिसकर्स कर लेते हैं आपको अपको एक मित्र में हमनेट में कितने संटीं करनें घं Hum आप इसको 12 से मिल्टिप्टाइग कर दोगी तो आपको इस करेक्ट आंसर आजएगा मैं आपसे पूछता हूं कि 5837.25 में कितना सेंटीमीटर आप इस 100 को इस टम से मिल्टिप्टाइग कर दोगी आपको करेक्ट आजएगा आपसे आपको एक जुनिट का पता था अपको एक जुनिट का पता होंड़ के Audio क्यूंकि आपको की पता है कि करना है आपको एक सैंटीमेटर का पता होना चीए एक बादा रभाश कि हम इतना पता है कि hundred सैंटीमेटर जो है वह एक मेटर के बराबर हमें इतना बता है लोगा से vivager ऑगर भागत करें तो किसके बराबर ले आप से कोई पूछता कि 53 cm जो है वो कितने मीटर के बराबर आप इस टर्म को 53 से मल्टिपाई कर दोगे आप से कोई पूछता 635 cm कितने मीटर के बराबर आप इस तर्म को 635 से मल्टिपाई कर दोगे यानि कि आपको एक यूनिट का पता होना चाहिए आप से कोई पूछे रखना है कि एक मीटर में सो सेंटीमीटर तो सेंटीमीटर से मीटर में करो मीटर सेंटीमीटर में करो आप असानी से कर सकते हो क्लियर हो गया वैसे यह गरम mm की बात करें वह आप में छोड़ता हूं आप थोड़ा समझा जाता हूं आपको हमें पता है कि एक सेंटीमीटर जो ह में अदेखता हूं की एक मेटर में मुझे पता है कि एक मीटर में कितने हैंद если अब हो कर ल्यूंगे यहां पर में합니다 लिखो चाहि में 1000 mm लिकी बात है नहोंकि सब्सक्राइब कि एक छीज तो हैं तो यह पता लगता एक मिटर में मने को सबाकरट कर दिया मुझे पता था 1ET यहां आइंप मियिद अब सब्सक्राइब करते मोट स्टोच कोई कुछ पूझ आप से पोच्छे कूछ फूचे कुछ फूचे कुछआ कोई पान्सों पिस्टक पाइगे इसको 575 से मृट्पण कर दोगी ट्रोग गया में वह पसाने से कर सकते हो बट अगर कि मेंटर में करना हैं एक मीटर में कितना हो जाएगा वन भाइस ऑन तो को पता ला गया अब अब कुछा नहीं कितने मेंटर आप इसको 55 say कोई कुछ मुछ भी बूचले आप असानी से कर लोगे दिर आगे चलते हैं कि कोशन आपके लिए रखना हूं वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना मुझे आप बताओ कि आप मुझे बताओ कि कि 1025 mm कितने मीटर होते हैं यह आपने मुझे बताना है 1025 mm कितने मीटर यह अप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताओ आप कैल्कुलेटर का यूज कर सकते हैं क्योंकि यूज करना यहां पर जरूरी है ठीक है आगे चल लाते हैं अब हम मारा मेटर से सैंटीमेटर हो सब कुछ हमने डिसकर लिया मीटर से हमने म17 कि दर मीटर के बराबर होता है इस चीजस का में पता है तो हमने इस है जैसे हमें पता है इतना हमें पता है कि one kilometer equals to thousand meter ठीक है इतना हमें पता है ना अब आपसे कोई कुछ भी पूछ ले आपसे पूछते कि पांच किलो मेटर में कितने मीटर तो आप इसको five से मल्टिप्वाइट कर से कर दोगे आप बोलोगे कि 1,000-meter जो है वो एक किलो मीटे के बराबर यहां से एक मीटे की बात करें गे तो one by 1000-境 मीटे के बराबर हो जाएगा अब आप्से कोई कुछ भी पूछ लिए आप से कोई पूछता है कि 10 थाउजंड तो उसमें कितने किलोमेटर हो जाएंगे तो मैं यह मुल्टिफ्वाइए कर जाता हूं तो यह 3030 कट जाएगा यानि कि कि 10,000 में कितने किलो मेटर हुए 10 किलो मेटर हुए क्लियर हो गया इस तरीके सब आपसे कोई कुछ भी पूछता है आपने सिंपल आपको एक यूनिट का पता होना चाहिए आप को एक यूनिट का पता है बसागी सिंपल मल्टिकेशनल कंसेप्ट है तो इसी तरह से बागी की आपको एक पताना और यह भी पताने कि आपको वीडियो कैसे लगी फीडबेक देते रहना और बागी किसी तरह के डिट वीडियो चाहते हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बदाओ वीडियो चेले तो शेयर जरूर करना थैंक्यू